स्वागत है आपको MarketSathi चैनल में। आज का हमारा स्टडी टॉपिक है bullish engulfing candlestick pattern और ये पैटर्न दो कैंडल से बनता है। इसमें फर्स्ट कैंडल रेड होता है एंड सेकंड कैंडल ग्रीन होता है और इसमें फर्स्ट कैंडल का बॉडी सेकंड कैंडल का बॉडी के अंदर होना चाहिए और ऐसा फॉर्मेशन होने के वजह से लगता है सेकंड कैंडल यानी Bullish Candle फर्स्ट कैंडल यानी bearish candle को एनगल्फ कर लिया, मतलब निगल लिया और इसी वजह से इसे bullish engulfing pattern कहा जाता है। और ये दोनों कैंडल का रियल बॉडी एंड वीक का साइज और पोजीशन के हिसाब से अलग-अलग टाइप का ये दिखता है, जो आपका स्क्रीन का सामने है, आप देख सकते हो। चाहे जैसा भी ये फॉर्मेशन बनाए, इसमें थ्री चीज होना चाहिए। वन, फर्स्ट कैंडल रेड होना चाहिए, टू, सेकेंड कैंडल ग्रीन होना चाहिए, थ्री, फर्स्ट कैंडल का बॉडी को सेकेंड कैंडल का बॉडी पूरी तरह एनगल्फ कर लेना चाहिए। और ऐसा पैटर्न चार्ट के ऊपर किसी भी ट्रेंड और पोजीशन में आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन अप्रोप्रिएट bullish engulfing pattern उसे माना जाएगा जिसका प्रीवियस कुछ कैंडल Downtrend में रहा है। और इस तरह Downtrend में bullish engulfing pattern बनने के बाद एक्सपेक्ट किया जाता है कि प्राइस यहाँ से रिवर्स करके आगे कुछ सेशन ऊपर ही जाएगा। तो ऐसा एक्सपेक्ट करने का पीछे जो साइकोलॉजी है उसे एक बार देख लेते हैं। प्राइस कुछ सेशन Downtrend में रहा, इस दौरान प्राइस के ऊपर पूरा कंट्रोल किया सेलर्स ने। इस पैटर्न का फर्स्ट कैंडल ओपन होता है और थोड़ा हाई लो बना के फाइनली ओपन प्राइस के नीचे ही क्लोज हो जाता है। मतलब इस कैंडल में भी सेलर ने Downtrend को बरकरार रखा, लेकिन नेक्स्ट कैंडल थोड़ा गैप डाउन ओपन होता है। इसका मतलब ओपनिंग भी सेलर्स के कंट्रोल में होता है और यहाँ से हो सकता है कि थोड़ा नीचे गया, फिर सडनली बायर्स बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाता है। यहाँ पे सेलर जितना भी शेयर सप्लाई करता है बायर्स बाय करना शुरू कर देता है और सप्लाई से ज्यादा डिमांड क्रिएट होने पर प्राइस ऊपर आ जाता है और पूरा इस कैंडल सेशन में बायर्स डिमांड को बरकरार रखता है एंड फाइनली फर्स्ट कैंडल का ओपन से भी ऊपर क्लोज हो जाता है। तो इस तरह का बियरिशनेस मार्केट में जहां पर प्राइस फुल्ली कंट्रोल में रखा था सेलर्स ने, अचानक बायर्स का इस तरह एक्टिव हो जाना और सेलर्स का कंट्रोल को डिफीट करके प्राइस प्रीवियस डे का ओपन से भी ऊपर क्लोज हो जाना एक ट्रेंड रिवर्सल को इंडिकेट करता है। तो आशा करता हूं इस वीडियो को यहां तक देखने के बाद आपका bullish engulfing pattern का बेसिक कंसेप्ट और इसका बनने का साइकोलॉजी को समझ आ चुका है। तो अभी हम देखेंगे इस पैटर्न को ट्रेड करते वक्त किस किस चीज का आपको ध्यान में रखना है ताकि आपका ट्रेड सही जाने का चांस इंक्रीज हो जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आगे जाने से पहले एक लाइक जरूर कर देना। इसमें फर्स्ट आपको देखना है इस पैटर्न बनने से पहले कुछ सेशन Downtrend में हो। सेकेंड, इस पैटर्न का फर्स्ट कैंडल का लो उसका प्रीवियस थ्री कैंडल का लो से नीचे होना चाहिए।
थर्ड, इस पैटर्न का सेकेंड कैंडल यानी बुलिश कैंडल का बॉडी कम से कम थ्री परसेंट होना चाहिए, मतलब ओपन एंड क्लोज का डिफरेंस एटलीस्ट थ्री परसेंट होना चाहिए। फोर्थ, इस पैटर्न का सेकेंड कैंडल का हाई फर्स्ट कैंडल का हाई से ऊपर होना चाहिए। फिफ्थ, सेकेंड कैंडल का वॉल्यूम फर्स्ट कैंडल का वॉल्यूम से ज़्यादा होना चाहिए। सिक्स्थ, फोर्टीन पीरियड का आरएसआई फर्स्ट कैंडल सेशन में सिक्सटी के नीचे होना चाहिए। और सेवेंथ, इसमें देखना है ये जो पैटर्न बना है ये कोई सपोर्ट एरिया में बना हुआ है। तो टोटल सेवन पॉइंट्स मैंने मेंशन किया। अभी आपको लग रहा है इतना पॉइंट्स देखने जाऊंगा तो ऐसा सेटअप मिलेगा ही नहीं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैंने जब से ट्रेडिंग कर रहा हूं मैंने हर एक पैटर्न को बारीकी से देखता हूं और इस पैटर्न में मैंने देखा जब ये सब क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है तब इसका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा हो रहा है और ऐसा सेटअप भी मुझे मिलता रहता है। तो जब भी आप bullish engulfing pattern को देखोगे तो ट्रेड लेने से पहले एक बार ये सब पॉइंट्स को देख लेना और मैं श्योर हूँ आपको ऐसा सेटअप मिलता रहेगा। आप प्रैक्टिस कीजिए, इसमें ट्रेड कीजिए, फिर आप देखेंगे आप अपने हिसाब से ये सब पॉइंट्स को मॉडिफाई भी कर पाएंगे, मतलब अपने ट्रेडिंग स्टाइल के हिसाब से इसमें कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड कर पाएंगे और सिचुएशन के हिसाब से कुछ पॉइंट को माइनस भी कर पाएंगे, क्योंकि ट्रेडिंग में कोई रूल्स हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता है। ट्रेडिंग एक स्किल है और कोई भी स्किल डेवलप होता है ऑब्जर्वेशन और प्रैक्टिस से। और क्योंकि आप बिगिनर्स हो, आप सीख रहे हो, तो मैंने जो इस पैटर्न में ऑब्जर्व किया उसका एक रूल्स बना के आपको दे दिया ताकि आप इसे सही से ऑब्जर्व कर पाए और प्रैक्टिस कर पाए। मैंने देखा यूट्यूब पे ऐसा भी बहुत सारा वीडियो है जहां पर बोलता है इस रूल्स को फॉलो कर लो, हर रोज इतना कमाओगे उतना कमाओगे। ये सब बकवास चीज़ है। आप खुद ही सोचिए, अगर कोई रूल्स में इतना ताकत होता तो पब्लिक में आके कोई बताएगा ही नहीं। सेकेंड, उस रूल्स को फॉलो करके हर कोई सक्सेसफुल करोड़पति ट्रेडर बन जाता। ओके, ठीक है, बीच बीच में ऐसा मैं बोल देता हूं ताकि आप सही डायरेक्शन में और सही एक्सपेक्टेशन के साथ stockmarket को सीख पाए। मुझे पता है इस video में जम के डिसलाइक भी आने वाला है, वो लोग जरूर डिसलाइक करेगा जिनको शॉर्टकट चाहिए और जिनको शॉर्टकट सिखाना है। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि video उन लोगों के पास पहुंच पाए जो शेयर मार्केट को सही तरीके से सीखना चाहता है। और आप भी शेयर मार्केट को जहां से भी सीख रहे हो सही से सीखिए, मेहनत करके सीखिए, इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता है ही नहीं। और video अभी भी खत्म नहीं हुआ, इसमें अभी हमको स्टॉप लॉस, एंट्री और टारगेट पॉइंट को देखना है। इसमें आपका एंट्री होगा bullish engulfing pattern का क्लोजिंग प्राइस के आसपास। इसमें आपको नेक्स्ट कैंडल का कंफर्मेशन लेने का जरूरत नहीं पड़ता है क्योंकि पहले से हम एक हाई एक्यूरेसी वाला पैटर्न को ढूंढ लिया है। आपका स्टॉप लॉस होगा bullish engulfing pattern का दोनों कैंडल में से जो भी कैंडल का लो नीचे है उस कैंडल का लो के नीचे।
और वैसे तो टारगेट सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आप नेक्स्ट कोई रेसिस्टेंट एरिया या फिर जब रिवर्सल का संकेत दिखाई दे तब एग्जिट कर सकते हो। और सबसे सेफ तरीका है आप वन इस टू वन का टारगेट रख लीजिए। मतलब आपका स्टॉप लॉस अगर फाइव पॉइंट का हो रहा है तो आगे आप फाइव पॉइंट का टारगेट रख लीजिए। फिर टारगेट हिट हो जाने पर अगर आपको स्टॉक में आगे और भी स्ट्रेंथ दिखाई दे तो हाफ क्वांटिटी प्रॉफिट बुक कर लीजिए, बाकी का क्वांटिटी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ट्रेल करते रहिए जब तक स्टॉप लॉस हिट ना हो जाए। तो ठीक है, इस video में इतना ही। आशा करता हूँ इस video में आपको कुछ सीखने को मिला। Thank you for watching this video.